Hello friend, welcome to your class. आज की इस क्लास में देखेंगे कि दो हज़ार तेईस के नियमावली के अनुसार जो शिक्षक भर्ती में जो नया नियम लगाए गए यानी कि लागू किए गए हैं और उसी के तहत आप लोगों का पचास दिन के देख सकते हैं आज के ये यानी कि खबर है कि आप लोगों का पचास दिन के अंदर एक पॉइंट तीन जीरो लाख से अधिक शिक्षकों की भर्ती की vacancy लाएगी। और ये जो है आप लोगों के लिए बहुत ही खुशखबरी है कि आप लोगों के लिए एक दशमलव जीरो तीन यानी कि vacancy आ रहा है। और जानते हैं इसमें विस्तार से, चलिए देखते हैं। ये जो एग्ज़ाम होगा आप लोगों का बी पी एस सी के द्वारा ली जाएगी एग्ज़ाम, और ये एग्ज़ाम सुपर टेट की परीक्षा सौ अंकों की होगी और परीक्षा में नेगेटिव मार्किंग आप लोगों का नहीं होगा, सारे प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं आप लोग। और विज्ञापन यानी कि ये जो है आप लोगों का मई के अंत एवं जन जून के शुरुआत में आने की संभावना है। प्राथमिक विद्यालय में शिक्षक बनने हेतु परीक्षा में जो प्रश्न पूछे जाएंगे दसवीं और इंटर स्तरीय के प्रश्न पूछे जाएंगे, और हाई स्कूल में शिक्षक बनने हेतु परीक्षा में प्रश्न जो पूछे जाएंगे इंटर एवं स्नातक स्तरीय के प्रश्न पूछे जाएंगे। चलिए जानते हैं और आगे और आगे जो इसमें होगा परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए यानी सामान्य वर्ग जनरल से जो भी आते हैं पचास प्रतिशत मार्क्स, और यदि अन्य कैटेगरी से अभ्यर्थी आते हैं जैसे एस सी एस टी तो पैंतालीस परसेंट अंक लाना अनिवार्य है। और लेकिन नौकरी लेकिन नौकरी सीट के बराबर उच्च से निम्न की तरफ प्राप्तांक के अनुसार ही होंगे। जिनका मार्क्स अधिक होगा सबसे पहले उनका चयन होगा, यानी कि मार्क्स के अनुसार चयन होगा। चलिए आगे जानते हैं इस आप लोगों का सैलरी क्या रहने वाला है। इस बहाली के तहत प्राथमिक विद्यालय में नौकरी करने वाले शिक्षकों को सैलरी पैंतालीस हजार की लगभग होगी एवं हाई स्कूल में नौकरी करने वाले शिक्षकों का वेतन पचास से पचपन हजार के लगभग होंगे। और ये आप लोगों का बी पी एस सी के द्वारा एग्जाम ली जाएगी। और ये जो आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है कि आप सबका पचास दिन के अंदर जो है एक दशमलव तीन जीरो लाख vacancy लाएगी। और आप लोगों का ये न्यूज़ आज का कैसा लगा जरूर अपना फीडबैक कमेंट में दें। चलिए मिलते हैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।